नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका RKCLASSESS में। दोस्तों आज की क्लास में हम लोग कंकाल तंत्र के बारे में पढ़ेंगे, हड्डियों के बारे में जानेंगे। ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें अक्सर जो है हमें कन्फ्यूजन होता है और इसमें सवाल भी काफ़ी टफ पूछे जाते हैं कि कान में जो हड्डी पाई जाती है या स्फेनॉइड हड्डी, एथेमॉइड हड्डी, तो काफ़ी कंफ्यूजिंग होता है ये वाला सवाल। लेकिन अगर आपने फिगर को समझ लिया तो आपको अभी ही याद हो जाएगा। ठीक है, bpsc में इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसके अलावा आप कोई भी एग्ज़ाम दे रहे हैं, बिहार दरोगा हो, बिहार सचिवालय हो, जेपीएससी हो, सभी एग्ज़ाम में आपको ये एक भी ऐसा इससे क्वेश्चन बाहर नहीं होगा। ठीक है, आप इससे लेक्चर को मेरे साथ लिखें। इसके बाद आप प्रीवियस ईयर को या घटना चक्र को या एसएससी वाले जो एसएससी वाला जो किराना था उसको लगाएँ, निश्चित ही आपके सभी प्रश्न आसानी से बनेंगे। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं हमारा जो आज का टॉपिक है कंकाल तंत्र। शुरू करने से पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, पास वाले बेल आइकन को दबाएं। एक और बात है कि कई लोग कहते हैं कि आप जो है थंबनेल थोड़ा शानदार लगाइए, तो खैर उतना समय नहीं रह पाता है मेरे पास कि थंबनेल को जो है अट्रैक्टिव बनाया जाए, लेकिन हाँ इसकी ज़रूर गारंटी है कि आपको जो कंटेंट मिल रहा है उसमें दम है, भले थंबनेल में दम रहे ना रहे या फिर स्मार्ट बोर्ड रहे ना रहे। चलिए शुरू करते हैं। देखिए कंकाल तंत्र, सबसे बेसिक बात क्या है कि ये शरीर को, हमारे शरीर को सहारा देता है, ठीक है, और आकृति भी प्रदान करता है। शरीर को सहारा देना, आकृति प्रदान करना और हमारे शरीर में जो भी कोमल अंग है उनकी रक्षा करना, बाहरी चोटों से उनकी रक्षा करना। जैसे देखें आँख, मस्तिष्क, हृदय, ठीक है, इन सभी के ऊपर जो है कंकाल है। तो ये क्या कर रहा है, उनको सहारा दे रहा है, उनकी सुरक्षा करता है। चलिए देखते हैं कंकाल तंत्र। देखिए दो प्रकार का कंकाल है, एक है बाह्य कंकाल और दूसरा है जिसे बोलते हैं अंतः कंकाल। ठीक है, दो टाइप का है, बाह्य और अंतः कंकाल। अब देखिए बाह्य कंकाल के बारे में अगर बात किया जाए तो इसमें कहता है कि बाह्य कंकाल में जो है रक्त का संचार नहीं होता। ठीक है, ये एक ऐसा कंकाल है जिसमें रक्त नहीं बहता है। उदाहरण आप देख के समझ जाइएगा, क्या है, नाखून, बाल, पंख, सींग, ये सब जो है है तो कंकाल लेकिन बाह्य कंकाल है। इसके अलावा जब आप अंतः कंकाल की तरफ बढ़ेंगे तो इसमें देखिएगा इसमें रक्त का संचार होता है। ठीक है, और अंतः कंकाल के दो प्रकार होते हैं, कौन कौन सा ये भी आप देखें। एक हो गया अक्षीय कंकाल एक्सियल, दूसरा हो गया उपाक्षीय कंकाल अपेंडिकुलर। कौन कौन सा, अंतः कंकाल जिसके दो टाइप, अक्षीय और उपाक्षीय। अब ये देखिए, ये ध्यान देना जरूरी है कि अक्षीय कंकाल में कौन कौन से भाग आते हैं? तो खोपड़ी आता है, पसली और कशेरुक दंड, ये तीनों जो है अक्षीय कंकाल में आता है। इस प्रकार से आप समझें कि अक्षीय कंकाल में शरीर का जो शरीर का जो एकदम सीधा सीधा भाग वाला जो है वो अक्षीय कंकाल में आएगा। ये देखिए खोपड़ी आ गया, सीधा भाग पसली और इस पस, आग पीछे वाला भाग जो है कशेरुक दंड। जबकि उपाक्षिक कंकाल में आपका आ गया हाथ, पैर और मेखला, जिसे कि हम लोग सॉकेट बोलते हैं, ठीक है, सॉकेट। अब देखिए अक्षीय कंकाल में अगर हड्डियों की बात की जाए तो कुल 80 हड्डी होती है, जबकि उपाक्षिक कंकाल में कुल हड्डियों की बात कर ली जाए तो इसमें होता है 126, ठीक है। चलिए अब अक्षीय कंकाल को विस्तार से समझते हैं, याद कुछ भी नहीं करना, सारा चीज फिगर बेस है। अब आ जाइए अपना खोपड़ी पर, स्कल जिसे हम लोग कहते हैं। तो इसका मुख्य काम क्या है? तो आंख और मस्तिष्क की सुरक्षा करना। इस तरह से अगर खोपड़ी को बनाया जाए, ये हो गया, देखिए दांत बन गया इस तरह से, यहाँ पर आंख, परफेक्ट खोपड़ी बना है बिल्कुल। तो देखिए खोपड़ी के भाग क्या क्या है। तो पहला हो गया ये कपाल, जो ऊपर वाला है, कपाल की हड्डियां। अब देखिए इसमें भी कैसे पूछा जाता है, खोपड़ी में कुल 28 आपसे, लेकिन पूछ लेगा चेहरे में कितनी हड्डी होती है, कान में कितनी हड्डी होती है, क्रेनियम कपाल में कितनी हड्डी होती है। तो ध्यान रखें क्रेनियम कपाल में कुल, कुल जो है 8 हड्डी है, 8 बोन्स, ठीक है। यदि चेहरे की बात कर ली जाए, समस्त चेहरे की, तो उसमें कुल 14 हड्डी है। देखिए कपाल में 8, 14, और ये जो कान है दोनों साइड में, कपाल में तो खैर भीतर रहेगा, कान में हो गया 3 इधर 3 इधर, मतलब 6। अब इसको आप जोड़िए, 14 और 6 दोनों साइड 3 3, 14 6 20, 8 28। तो टोटल ये जो अपना खोपड़ी है, कपाल है, इसमें कितना हुआ 28। एक हड्डी जो है एक्स्ट्रा है, जिसमें कि हमारा जो जीभ, जी जो है उसका आधार है, उसको बोलते हैं हायोड, हायोड बोन्स। ये क्या होता है? जीभ का आधार। लेकिन अगर आपको ऑप्शन में आपको 28 ही मिलेगा, ध्यान रखिएगा। कपाल में कुल कितनी हड्डी? 28। कैसे कैसे फिगर को खाली ध्यान में उतारिए कि कपाल में जो है, कपाल में 8, पूरा चेहरा में 14 और कान में 6। क्लियर है? अब देखिए इस कपाल में जो 8 हड्डी है ना, इसमें, इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हड्डियों का नाम है जो कि आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा। देखिए कौन कौन सा हड्डी हमारे कपाल में होता है, आठों हड्डी को देखेंगे अब।
पहला है फ्रंटल बोन। हम लोग जो ऐसे करके अभी फिगर बनाए थे, ये था अपना कपाल। दांत रहना जरूरी है तब कपाल लगता है, ठीक है। फ्रंटल बोन ये कहाँ होता है? तो देखिए फ्रंटल बोन एकदम फ्रंट पर, यहाँ पर माथा में, ठीक है। फ्रंटल बोन कहाँ पर? एकदम यहाँ पर फ्रंट, एकदम माथा में जहाँ विक्स लगाते हैं। दूसरा है टेम्पोरल बोन। टेम्पोरल, आप देखिए ये रहा कान, यहाँ पर है, ऐसे कान हो हम लोग का। यहाँ पर देखिए कैसे आतामाजी सटक ले सिंगम, टेम्पर उसका गर्म हो गया है, ठीक है। टेम्पर जब किसी गर्म होता है तो लोग कहाँ पर हाथ रखता है? कान के जस्ट ऊपर में, ठीक है। तो टेम्पोरल बोन कहाँ पर है? कान के पास, यहाँ पर दोनों साइड में। फ्रंटल एक ठो हो गया, टेम्पोरल दो गो हो गया, दोनों साइड में ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए अगला है ओसीपिटल। ओसीपिटल देखिए, ओसीपिटल कहाँ पर है? तो कोकड़ी में। ये अगर पीछे का भाग बना दिया जाए इस तरह से कपाल का, तो एकदम यहाँ पर है, ठीक है। ये बोलते हैं ओसीपिटल। ओसीपिटल किसी को अगर यहाँ पर आप पीट दिए तो चिढ़ जाता है, ओसीपिटल। अगला देखिए, अगला जो हड्डी है ओसीपिटल की संख्या एक होती है, ठीक है, एक ही कोकड़ी है। अगला है देखिए इस तरह से कपाल है, पेरिटल बोन। पेरिटल बोन, तो देखिए ये कपाल हो गया। जो हम लोग कान में हेडफोन लगाते हैं तो उस जगह पर ये ये जो ऐसे हेडफोन लगाए तो ये कपार के जहाँ के आपके बीचों बीच जो जा रहा है ना हड्डी, ठीक है, बड़ा वाला जो हेडफोन लगाते हैं हम लोग, महंगा वाला, तो उसमें देखते हैं वो पट्टी रहता है, वो पट्टी जहाँ पर सेट करता है बीच माथा में, उसको बोलते हैं पेरिटल बोन। चलिए अब देखिए आंख के पीछे जो होता है उसको बोलते हैं स्फेनॉइड। स्फेनॉइड बोन ये आंख के पीछे वाले भाग में होता है, इसका फिगर नहीं बन सकता, थ्री डी हो गया। और अगला है एथेमॉइड। एथेमॉइड कहाँ है? तो नाक के पीछे की हड्डी, ये जो जैसे अपना ये नाक है तो इसके पीछे की हड्डी जो है ये बोलते हैं एथेमॉइड। अब देखिए अब आपको कुछ नहीं करना है, फ्रंटल बोन एकदम फ्रंट में जो रहता है बोन कपाल पर आगे में, टेम्पोरल बोन जहाँ हमारा टेम्पर जो है गर्म हो जाता है माथा, ओसीपिटल कोकड़ी में पीछे वाला भाग, पेरिटल हेडफोन वाला भाग ये वाला बीच का माथा, स्फेनॉइड आंख के पीछे और एथेमॉइड नाक के पीछे। क्लियर है? ये आठों हड्डी जो है कपाल में होती है, ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कपाल का हम लोग आठ हड्डी देख लिए, अब देखेंगे चेहरा का चौदह हड्डी। टोटल अट्ठाईस हड्डी हम लोग देख चुके हैं। कपाल में आठ, चेहरा में चौदह, कान में छः। कपाल में आठ देख लिए कौन कौन सा था। अब देख रहे हैं चेहरा का हड्डी जिसमें होता है कुल चौदह, कौन कौन सा? तो देखिए हमारे नाक में जो है पांच हड्डियां होती है, नाम आपसे नहीं पूछेगा, फिर भी यदि पूछ ले तो आप ध्यान रखें। नेजल, इंफ्रानेजल और वोमर, ये पूछा हुआ है आपसे। देखिए वोमर हड्डी कहाँ पर होती है, तो ध्यान रखना है वोमर नाक में, नेजल नौ से नेजल, नौ से नाक, और इंफ्रानेजल, ठीक है, तीक्ष्ण जो हम लोग गंध पता कर पाते हैं इंफ्रानेजल, इसीलिए आप इसको याद रखें। अगला है आंख में चार, कौन कौन सी, तो लैक्राइनल और पैलेटाइल, ठीक है। लैक्राइमल ग्रंथि एक आंख में भी होती है, ध्यान रखें। नाक के नीचे दोनों साइड में दो हड्डी होती है जिसको बोलते हैं जाइगोमेटिक बोन, बहुत इंपॉर्टेंट पूछा जा चुका है, इसको हल्के में ना लें। जैसे ये अपना आंख है, ठीक है, तो यहाँ पर आप जब हाथ लगाइएगा इस दोनों जगह पर तो आपको हड्डी नजर आएगी आंख के जस्ट नीचे, इसको बोलते हैं जाइगोमेटिक बोन। ये देखिए फिगर में भी यहाँ पर बना हुआ है छोटा सा, ठीक है, आप हाथ लगा के देखिए वहाँ पर आपको पता चलेगा ये जो दोनों साइड में हड्डी है इसको बोलते हैं जाइगोमेटिक बोन, ठीक है। तो नाक में हो गया पाँच, आंख में हो गया चार, और आंख के नीचे हो गया दो, पाँच चार नौ दो ग्यारह, ठीक है। अगला जो बचा अपना जबड़ा, जबड़ा में तीन हड्डी, ठीक है, कौन कौन सा देखिए, मैक्सिला और मेंडिबल। जबड़ा में कौन कौन सा, मैक्सिला, मैक्सिला को याद रखिए मोच के ऊपर में जो हड्डी होती है वो हो गया मैक्सिला, और मेंडिबल दोनों साइड में, ठीक है, मैक्सिला मोच के ऊपर, मेंडिबल दोनों साइड, तीन। तो देखिए पाँच चार नौ दो ग्यारह और तीन चौदह, ये हो गया चेहरे की हड्डी चौदह ठो। कौन कौन सा हम लोगों ने देखा, तो नाक में पांच, क्या नेजल, इंफ्रानेजल, वोमर ध्यान में रखना है। फिर है आंखों में चार, लैक्रिमल, लैक्राइनल और पैलेटाइल। आंखों के नीचे जाइगोमेटिक बोन और जबड़े में तीन, मोच वाला मैक्सिला, दोनों मेंडिबल। अब देखिए कान, कान का हो गया SIM, S I M SIM, Jio SIM, S से हो गया स्टेपिस, आई से इनकस, एम से मेलस, कान में मेल रहता है मेलस, याद रखना हो जाएगा। एक कान में तीन तो दो कान में छह हड्डी। चलिए हो गया कपाल का पूरा हम लोगों ने देख लिया, स्कल का कि कपाल में आठ, चेहरे में चौदह, कान में छः। अब देखते हैं रिबकेज, पसलियाँ। पसली को देखने से पहले इसका फिगर आप समझिए। देखिए बीचों बीच एगो हड्डी जा रही है, ये मोटा सा है, इसको बोलते हैं उरोस्थि हड्डी। लिख लीजिए उरोस्थि, उरोस्थि हड्डी। क्या ठो है भैया ये, तो एक ही ठो है, ठीक है। अब आपको फिगर पर जरा ध्यान देना है, देखिएगा जरा आप फिगर, जब फिगर नंबर हड्डी नंबर एक से सात तक अगर आप देखेंगे तो देखिए सब एक दूसरे से जुड़ा हुआ है। यहाँ पर देखें आप, बीच में देखिए रहे हैं, ध्यान से देखिए फिगर, सब एक दूसरे से कनेक्टेड है, ठीक है, पेयर वन टू सेवन। वहीं अगर आठ नौ दस पेयर को देखिएगा तो सीधा सीधा जो है ये उरोस्थि से जुड़ा हुआ है, कहीं कनेक्ट नहीं है। इसमें देखिए फिगर में अंतर देखिए, यहाँ पर एक दूसरे से कनेक्टेड है और यहाँ पर एक दूसरे से कनेक्टेड नहीं है। तो पहले आप ये जान लीजिए कि फिगर में आप यहाँ देख रहे हैं कुल एक साइड में बारह है, ठीक है। तो पसलियाँ की संख्या जो है बारह जोड़ी, बारह जोड़ी माने बारह इधर बारह इधर, कुल हो गया पसलियों की संख्या चौबीस। ध्यान में रखिए पूछा गया है पसलियाँ कितना, बारह जोड़ी, कुल संख्या चौबीस, ध्यान में रखना है। इसमें क्या करता है, पसली का काम क्या है, तो इसके अंदर में हृदय और फेफड़ा का सुरक्षा। अब देखना है कि जो हड्डी एक दूसरे से जुड़ा हुआ है ये वाला सात गो, तो पहला सात पेयर कहलाता है ट्रू रिब्स। ध्यान रखिए पूछ लेगा ट्रू रिब्स कहाँ होता है, है ना, तो वन टू सेवन पेयर को कहा जाता है ट्रू रिब्स। देखिए एक दूसरे से जुड़ा है। फिर पेयर नंबर आठ नौ दस को कहा जाता है फॉल्स रिब्स, ठीक है, क्या, फॉल्स रिब्स। और ग्यारहवां और बारहवां पेयर कहलाता है फ्लोटिंग रिब्स। ध्यान रखिए ये सारा सवाल पूछा गया है, हल्के में ना लें। यहाँ देखिए लिखा हुआ है वही बात, pair one two seven is known as true ribs, ठीक है, क्यों, सीधे सीधे उरोस्थि से जुड़ा होता है ये वाला। अगला है पेयर आठ नौ दस, इसको बोलते हैं फॉल्स रिब्स, उरोस्थि से नहीं जुड़ा होता है। और अगला है फ्लोटिंग रिब्स, ये एक दूसरे से आपस में जुड़ा होता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए इसे फ्लोटिंग रिब्स, तैरती हुई पसली कहते हैं, ध्यान रखना है। कुल जोड़ी बारह, टोटल संख्या चौबीस, one two seven, pair one से सेवन तक ट्रू रिब्स, एट से लेकर के आपका हो गया टेन पेयर फॉल्स रिब्स, और ग्यारहवां और बारहवां floating river, floating ribs, river नहीं सॉरी माफ करें। अगला है कसेरुकु, रीढ़ की हड्डी, कसेरुकु दंड, रीढ़ की हड्डी। अपना पीछे पीठ में हाथ लगाइए और ऐसे ऐसे देखिए गिनाने लगेगा, ठीक है। जो पतले होंगे उन्हें तो जरूर पता चलेगा। इस तरह से ये ऐसे इसका स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। तो इसमें देखिए ध्यान देने वाली बात क्या है, एटलस और एक्सिस बहुत पूछा जाता है। तो खोपड़ी का जो हमारा खोपड़ी जिस पर टिका हुआ है, खोपड़ी का जो आधार है उसको बोलते हैं एटलस, ठीक है। खोपड़ी का आधार वाले हड्डी को क्या बोलते हैं, एटलस। जबकि हमारी खोपड़ी जिस पर घूमती है दाएं और बाएं, उसको बोलते हैं एक्सिस, ठीक है। अब देखिए ये क्या होता है, कसेरुकु रीढ़ की हड्डी जो है इसका काम क्या है, तो सहारा देना और सीधे खड़े होने में हेल्प करना। इसमें ध्यान देने वाली बात है कि बच्चों में कसेरुकु दंड की संख्या तैंतीस होती है। ये जो आप देख रहे हैं तैंतीस है, फिगर में तैंतीस नहीं है, लेकिन ये ध्यान रखें बच्चों में कसेरुकु दंड की संख्या तैंतीस होती है, जबकि वयस्क में छब्बीस होती है, ठीक है, वयस्क में छब्बीस होती है।
ऊपरी वाला जो सात हड्डी है, ऊपर का अगर आप सात गिनेंगे तो उसको बोलते हैं सर्वाइकल। ऊपरी वाला सात को बोलते हैं सर्वाइकल, ध्यान में रखना है। फिगर में ही देखिए यहाँ पर है, आपको दिख रहा होगा फिगर में, ये लाल लाल रेड स्पॉट दिख रहा है, ये क्या है? तो ध्यान रखिए नसों का जाल है। बहुत सारे नस जो है ये जाल में है और हमारे मस्तिष्क से आगे जाके कनेक्ट होते हैं, और इस नसों की जाल को ही मेरुरज्जु या स्पाइनल कॉर्ड कहा जाता है। ठीक है, बच्चों में संख्या याद रखें तैंतीस, वयस्क में छब्बीस, ऊपर का सात भाग क्या कहलाता है? सर्वाइकल। आगे बढ़ते हैं, देखिए अगला जो है इसी में बारह नेक्स्ट जो है उसको बोलते हैं उदर। उसके बाद बारह सात उन्नीस, पांचवा जो अगला पांच जो है उसको बोलते हैं लंबर बोन। आपसे पूछ लेगा कि लंबर बोन कहाँ पर होता है, ठीक है, तो ध्यान रखना है रीढ़ की हड्डी में। वयस्क में देखिए ये पांच जो है ना, सैक्रम और कॉडल, ये दोनों हड्डी मिल जाता है, तो बड़ों में मतलब वयस्क में छब्बीस ये हड्डी बचता है और बच्चों में तैंतीस है। ठीक है, फिगर में जो हम लोगों ने देखा था लाल लाल टाइप का स्पॉट जो इस तरह से था रीढ़ की हड्डी में, उसे हम लोगों ने बोला था मेरा रज्जु या स्पाइनल कॉर्ड। ये देखिए क्या है, कहता है कि रीढ़ की हड्डी में तंत्रिकाओं नसों का जालनुमा संरचना को मेरुरज्जु कहते हैं। इसका काम क्या है? तो यह शरीर के विभिन्न भागों को मस्तिष्क से जोड़ता है। ध्यान रखिए पूछा हुआ क्वेश्चन है, शरीर के विभिन्न भागों से मस्तिष्क को जोड़ता है कौन? मेरुरज्जु। इसका एक और खास बात यह है कि क्षणिक इंस्टेंट डिसीजन लेने में ये काम करता है, मस्तिष्क तक सिग्नल नहीं पहुंच पाता है तो ये ही काम करता है। इंस्टेंट डिसीजन लेना किसका काम है? मेरुरज्जु या स्पाइनल कॉर्ड का। अब देखिए क्लियर हो गया। यहाँ देखिए स्कल में हम लोगों ने देखा था कपाल में आठ, चेहरे में चौदह, कान में छः, टोटल जोड़ लिया अट्ठाईस, एगो एक्स्ट्रा था हायड जीभ वाला। पसली में अगर आपने देखा होगा तो ट्रू रिब्स की संख्या चौदह थी, फॉल्स रिब छः गो और फ्लोटिंग रिब्स चार गो, पेयर ग्यारह बारह दोनों साइड में, और एक तो बीच वाला जो था जिससे सब जुड़ा हुआ था इस टाइप से, उसको बोले उरस्थि, पच्चीस हो गया। और कशेरुकु दंड छब्बीस, सबको जोड़िए देखिए उनतीस पच्चीस छब्बीस, अस्सी हड्डी हो गया, एक्सियल में हो गया, क्लियर है। अब देखिए अगला है अपेंडिकुलर। देखिए अपेंडिकुलर में क्या है, तो अपेंडिकुलर में हाथ आता है, दोनों हाथ, दोनों पैर और सॉकेट। तो देखिए लिम्स मतलब अपर वाला जो भाग है हैंड और लोअर लेग। सॉकेट में देखिए दो प्रकार का सॉकेट होता है, ध्यान रखना है। एक होता है पेक्टोरियल, जिसे अंश मेखला कहते हैं। पेक्टोरियल सॉकेट हमारे हाथों से जुड़ा होता है, और पेल्विक श्रेणी मेखला जो है पैरों से जुड़ा होता है। क्लियर है यहाँ तक? चलिए अब फिगर को समझिए, फिगर समझिए, कहानी खत्म। ये देखिए आप समझने का कोशिश करें, हम फिगर बनाने का प्रयास कर रहे हैं। ये देखिए, जो भी व्यक्ति जिम करते हैं उनका जो है बैक, जिसको हम लोग बोलते हैं बैक, पीछे वाला जो भाग है, इस तरह से दो पार्ट में बटा हुआ है। ठीक है, क्लियर है। ये हम लोग शरीर के पीछे पीठ का बात कर रहे हैं। तो जब आप अपने हाथ को पीछे ले जाइएगा तो एक साइड का कोहनी, जिस हाथ को ले जाए उधर का कोहनी निकल जाता है। ठीक है, तो आप समझ रहे हैं ये वाला कौन सा भाग की हम बात कर रहे हैं। देखिए, तो ये जो भाग है, इस वाले भाग को बोलते हैं स्कैपुला। क्या बोलते हैं? स्कैपुला या समतल हड्डी। ये पूरा हड्डी एक ही होता है पूरा। ठीक है, उसके बाद देखिए इस हड्डी के ऊपर में यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो इसको बोला जाता है कॉलर बोन। यहाँ देखिए कॉलर बोन, कॉलर बोन एक साइड का बात कर रहे हैं तो एक ही हम बोलेंगे अभी, दोनों साइड में सीधा उसको दो से गुना कर देंगे। क्लियर है। स्कैपुला की संख्या एक, कॉलर बोन की संख्या एक होती है। ठीक है, स्कैपुला कहाँ पर, एकदम आप समझ लीजिए, पीछे हाथ करिए और पकड़िए, जो हड्डी कोना जैसा निकला वो हो गया स्कैपुला। एकदम ऊपर में शोल्डर के पास देखिए ये जो हड्डी दिख रही है गर्दन से लेकर के यहाँ तक हाथ तक, वो हो गया कॉलर बोन। और कॉलर बोन को ही ब्यूटी बोन बोला जाता है। बहुत बार सवाल पूछा जा चुका है, ठीक है, कि ब्यूटी बोन किसको बोलते हैं, तो कॉलर बोन को ही बोलते हैं। चलिए अब जरा आगे बढ़ते हैं। देखिए ये हो गया हमारा मेखला शोल्डर, जिसको कि स्कैपुला या समतल बोन बोले। इसके ऊपर आप देखेंगे तो यहाँ पर है कॉलर बोन, जिसे ब्यूटी बोन भी बोला जाता है। काफ़ी कमज़ोर हड्डी होता है, हल्का सा गिरने पर भी ये टूट सकता है। ठीक है, अब देखिए ये अपना हाथ निकला, हाथ निकल रहा है यहाँ पर, हाथ पर दीजिए आप, हाथ निकला। ये जो हाथ का ऊपरी भाग है इसे बोलते हैं ह्यूमरस, जिसको आप बोलते हैं ये हमारा बॉडी है, है ना, डोला, ये हो गया ह्यूमरस। चलिए ठीक है, जब उससे आप नीचे आइएगा तो आपको यहाँ पर मिल गया कोहनी। कोहनी, कोहनी के जैसे आप नीचे आइएगा तो ये अपना जिसको बोलते हैं आर्म, हाथ, ये दो भागों में बटा होता है। बीच में अगर आप हाथ लगाइएगा देखिएगा आपको एक हड्डी नजर आएगी। ठीक है, यहाँ देखिए बीच में एक हड्डी है, फिगर में आप देख रहे हैं। तो इधर वाला भाग जो है रेडियस और इधर वाला भाग अल्ना कहलाता है। ठीक है, अपना हाथ है, ये कोहनी है, यहाँ पर बीच में इस तरह से बटा हुआ है, ये भाग अल्ना, ये भाग रेडियस। ठीक है, अपना एक भाग हो गया अल्ना, एक भाग हो गया रेडियस। ठीक है, चलिए अब और नीचे जब आते हैं तो यहाँ पर देखिए इस तरह से डॉटेड लाइन आपको फिगर में दिख रहा होगा। कुल जो है आठ डॉट है, मतलब आठ हड्डी है, जिसे हम लोग बोलते हैं कार्पल्स।
कार्पल्स की संख्या कितनी होती है? आठ। और ये कहाँ पर है? तो हमारे कलाई में है, ठीक है। अब कार्पल्स से ही देखिए पांच ठो हमारा जो उंगली है इस तरह से निकला हुआ है। कंकाल कभी देखे होंगे तो आपको अच्छे से पता होगा, पांच हड्डी निकला हुआ है, ठीक है, जिसे बोलते हैं मेटाकार्पल्स। जितना उंगली उतना मेटाकार्पल्स, ठीक है। और फिर देखिए जब हमारे हाथों में जो पोर होते हैं उनमें कई सारी हड्डियां होती है, जिसको बोलते हैं फेलेंजस। फेलेंजस की संख्या चौदह, फेलेंजस की संख्या चौदह, पांच उंगली जिसे मेटाकार्पल्स बोले, इसकी संख्या हो गई पाँच, तो चौदह पाँच उन्नीस। कार्पल्स देख रहे हैं यहाँ पर ये आठ पीस है, सत्ताईस, देखिए अल्ना अट्ठाईस, रेडियस उनतीस, ह्यूमरस तीस, ठीक है, शोल्डर या मेक स्कैपुला इकतीस, कॉलर बोन बत्तीस। एक साइड का भाग हो गया बत्तीस, तो दोनों साइड का भाग हो गया चौंसठ। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अपना पैर का देखते हैं। देखिए उसमें था पेक्टोरियल, इसमें पेल्विक, ठीक है। ये पैर के एक साइड वाले भाग को लेते हैं, ये वाले को। तो देखिए जांघ में जो हड्डी होती है सबसे लंबी हड्डी होती है, जिसको हम लोग बोलते हैं फीमर, एक पीस होता है, ध्यान रखना है। फिर देखिए ये अपना हो गया घुटना, थोड़ा नीचे हो गया इसमें, लेकिन आप ध्यान रखिए घुटना है ये, जिसको बोलते हैं पटेला। बहुत बार एग्जाम में पूछता है पटेला, घुटने की हड्डी को क्या बोलते हैं? पटेला। फिर देखिए जैसे अपना हाथ में बीच में जो गैप था रेडियस और अल्ना, उसी तरह से पैर में भी है, लेकिन इसका नाम अलग है। ये सुना होगा आपने, टीबिया और फेबुला, एक एक हड्डी होती है। सवाल पूछता है टीबिया हड्डी कहाँ पर होती है, तो पैर में होती है। क्लियर है? फिर देखिए जैसे अपने हाथ में था कार्पल्स मेटाकार्पल्स, ठीक यहाँ पर देखिए जिसको हम लोग शुद्ध बोलते हैं घुट्ठी, जिसको एंकल बोला जाता है, इसमें सात हड्डियाँ होती है, ठीक है। और ये देखिए मेटाकार्पल्स, इसमें भी पांच उंगली पांच गो रहेगा लंबा लंबा, ठीक है। और फेलेंजस जो उंगलियों के बीच में हड्डियां होती है उसमें भी चौदह होती है। तो देखिए कितना हो गया, फेलेंजस की संख्या हाथ पैर दोनों में चौदह, मेटाकार्पल्स भी दोनों में चौ पाँच पाँच ही रहेगा, ध्यान रखना है, ठीक है। तो चौदह पाँच उन्नीस, एक यहाँ पर बीस, इक्कीस, बाईस, ठीक है। फिर देखिए फीमर तेईस, ये वाला चौबीस, ठीक है। और देखिए यहाँ पर कहीं गड़बड़ हो गया है, चौदह पाँच उन्नीस सात, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस और एक ये तीस, ठीक है, एक यहाँ पर है, तीस हो गया। तो दोनों और मेखला दो, ये वाला देखिए मेखला मतलब सॉकेट, जिससे सॉकेट जुड़ा रहता है, एक मेखला इधर है एक मेखला इधर, तो मेखलाओं की संख्या दो, हड्डी तीस, ठीक है। देखिए तीस हड्डी को जब एक पैर का तीस, दो पैर का साठ, एक मेखला एक पैर के साथ, एक मेखला एक पैर के साथ, तो कितना मेखला, दो मेखला, साठ दो बासठ। क्लियर है। चलिए देखिए जब सबको आप जोड़िएगा तो अपेंडिकुलर और एक्सियल मिला के हो गया दो सौ आठ बोन। अगला देखिए अस्थि, अस्थियों की जो ज्वाइंट होती हैं, ज्वाइंट के प्रकार तीन प्रकार का ज्वाइंट, तंतुमय फाइब्रस ज्वाइंट, उपास्थिमय कार्टिलेजियस ज्वाइंट और अगला है साइनोवियल ज्वाइंट। तीन प्रकार के ज्वाइंट को देखना है, फाइब्रियस ज्वाइंट, कार्टिलेजियस ज्वाइंट और साइनोवियल ज्वाइंट। देखिए क्या है, तंतुमय ज्वाइंट किसको बोलते हैं, तो तंतुमय ज्वाइंट जो होता है ये अस्थाई ज्वाइंट है, इसमें मूवमेंट नहीं होता, ठीक है, जैसे खोपड़ी, ठीक है, इसमें मूवमेंट नहीं होता। अगला है उपास्थिमय कार्टिलेजियस ज्वाइंट, ये क्या इसमें हल्का मूवमेंट होता है, रीढ़ की हड्डी। और लास्ट जो ज्वाइंट है इसे बोलते हैं साइनोवियल ज्वाइंट, इसमें मूवमेंट ज़्यादा होता है, जैसे अपना हाथ में चारों तरफ घुमा लिए, ठीक है, पैर में घुमा लेते हैं दायां बायां हर तरफ से। देखिए यहाँ पर ये देखिए, जो हड्डी को हड्डी से जोड़ता है उसको बोलते हैं लिगामेंट। सवाल कई दफ़ा पूछा गया, हड्डी से हड्डी को जो जोड़ता है उसको बोलते हैं लिगामेंट, और जो हड्डी को मसल से जोड़ता है उसको बोलते हैं टंडन, ठीक है। देखिए यहाँ पर यदि आप देखेंगे घुटनों में, तो ये जो इस तरह से इस तरह से आपको दिख रहा है ब्लू कलर में, इसको बोलते हैं साइनोवियल मेम्ब्रेन, ठीक है। ये क्या करता है ना कि एक झिल्ली नुमा इस पर एक परत चढ़ा होता है, जब ये धीरे धीरे घिसने लगता है तो घुटनों में दर्द होता है बूढ़े बुजुर्गों को। और बीच में जो आप ये देख रहे हैं इसको बोलते हैं साइनोवियल फ्लूइड। ये क्या करता है, गति को आसान बनाता है, लुब्रिकेंट की तरह। देखिए हड्डी से हड्डी जोड़ने वाला लिगामेंट, हड्डी को मसल से जोड़ने वाला टंडन, बहुत बार पूछा गया है। अब देखिए कुछ जॉइंट जो इंपॉर्टेंट होते हैं, पहला है बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। इस तरह से आप समझें, बॉल एंड सॉकेट जॉइंट।
ये बॉल हो गया, ये सॉकेट जॉइंट, ये देखिए कहाँ पर है। तो बॉल और सॉकेट जॉइंट में मूवमेंट सबसे ज़्यादा होता है। देख लीजिए अपना हाथ एवं पैर में, अपने हाथ एवं पैर में कैसा जॉइंट होता है, बॉल एवं सॉकेट। कंधे के पास देखिए बॉल है, सॉकेट है, घुटने के पास देखिए बॉल सॉकेट, ठीक है, इसमें सबसे ज़्यादा मूवमेंट होता है। नेक्स्ट जो जॉइंट है ये, इसे बोलते हैं हिंग जॉइंट। हिंग, इसमें गति केवल एक ही दिशा में होती है। जैसे आपका कोहनी है, ये केवल आप ऊपर उठा सकते हैं, नीचे नहीं कर सकते, ठीक है। अपना हथेली है, केवल ऊपर आ सकता है, नीचे की तरफ नहीं जा सकता, ठीक है। कलाई जो है अपनी, तो ध्यान रखना है घुटनों एवं कोहनी में जो है हिंग ज्वाइंट होती है। बॉल एवं सॉकेट कहाँ पर, हाथ एवं पैर में। अगला है पाइवोट या खूंटी ज्वाइंट। इसमें क्या होता है, जब एक हड्डी किसी दूसरे हड्डी के सापेक्ष जो है गति करती है, ठीक है। जैसे हम लोगों ने देखा था कि एक्सिस और एटलस, एक्सिस पर जो है खोपड़ी रखा हुआ है, आधार है, एटलस पर घूमता है, तो एक्सिस एटलस क्या हो रहा है, जब एक हड्डी दूसरे हड्डी के सापेक्ष गति करती है। वहीं अगर रेडियस और अल्ना, ये जो हाथ में था उसको आप देखिएगा, जब आप अपना हाथ को ऐसे ऐसे घुमाइएगा तो आपको पता चलेगा कि रेडियस और अल्ना जो है गति करता है, किस वजह से, तो खूंटी या पाइवोट जॉइंट के कारण। अगला है सैडल जॉइंट। सैडल जॉइंट जो है अंगूठा और हथेली के बीच में होता है। अंगूठा हथेली के बीच में कौन सा जॉइंट, सैडल। अगला है कार्पल्स, जिसकी संख्या आठ थी, तो कार्पल्स कार्पल्स के बीच में होता है ग्लिडिंग जॉइंट। ध्यान रखना, ये सब पूछता है। तो ये हो गया अपना पूरा हड्डी समाप्त। उम्मीद है सारा फैक्ट समझ में आ गया होगा। एक बार उसको आप लिख लें, रिवाइज कर लें, निश्चित ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। नहीं आया वीडियो को फिर से देखें और रिवाइज करते रहें। धन्यवाद।